हेलो बच्चा लोग, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। हम बात कर रहे थे जीवों में जनन चैप्टर की, ट्वेल्थ का फर्स्ट चैप्टर जो है जीवों में जनन है ना, Reproductioninorganisms, और उसमें तीन लेक्चर कर चुके हैं और आज करेंगे ये चौथा लेक्चर, ठीक है। और तीसरा लेक्चर में हम शुरू किए थे यहाँ से गैमीट, है ना। लास्ट जो किए थे वहाँ पे क्या किए थे कि लैंगिक जनन की जो घटनाएं होती है वो तीन घटनाएं होती है। एक को बोलते हैं निषेचन पूर्व घटना, एक को बोलते हैं निषेचन, और एक जो लास्ट है उसको बोलते हैं निषेचन पश्च घटना, है ना। तो निषेचन पूर्व घटनाएं किए थे तीसरा लेक्चर में, है ना। उसको अगर उसको नहीं देखा है तो उसको जाकर पहले देखो, और उसी का कुछ पार्ट जो बचा हुआ है, है ना, मतलब कि निषेचन पूर्व घटना ही की, जिसको बोलते हैं क्या, प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स, उसका कुछ पार्ट बचा हुआ है, उसको करेंगे आज, है ना। पिछले लेक्चर में सबसे जो लास्ट किए थे उसको कल करवा देते हैं क्या, उसमें लास्ट में किए थे जीवों में लैंगिकता के बारे में कि कौन सा जीव जो है एक लिंगी है और कौन सा उभयलिंगी है। जो जिसमें एक जीव में एक लिंग रहता है, या तो मेल या तो फीमेल, उसको बोलते हैं एक लिंगी। और जिस जीव में दोनों जीव रहता है, दोनों जीव का गुण रहता है, मतलब कि मेल और फीमेल एक ही जीव में रहेगा, उसको बोलते हैं उभयलिंगी या द्विलिंगी। इस द्विलिंगी का एग्जाम्पल क्या कर लिए थे सबसे लास्ट में किए थे कौन किसका, एनिमल में, है ना। जैसे केंचुआ हो गया, स्पंज हो गया, है ना, ये सब क्या था आपका द्विलिंगी था, इसको बोलते हैं उभयलिंगी, हर्माफ्रोडाइट या बाइसेक्सुअल, ये सब कर लिए थे। अब देखो यहाँ पे हम कर रहे थे प्री फर्टिलाइजेशन, है ना, मतलब कि फर्टिलाइजेशन से पहले की घटना को। तो उसमें बोले थे कि दो काम होता है, है ना। पहला काम होता है आपका क्या कि गैमीट का बनना, गैमीट फॉर्मेशन, उसको बोलते हैं गैमेटोजेनेसिस, ठीक है। और दूसरा जो था गैमीट ट्रांसफर कर किए थे, है ना, गैमीट का ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रा, ट्रांसफॉर्मेशन नहीं ट्रांसफर, गैमीट का फीमेल गैमीट के पास पहुंचना, ठीक है। ये अपन कर चुके हैं। और आज थोड़ा सा हम करेंगे इस गैमीट के बारे में जानेंगे कि गैमीट में Gunshutra जो होता है, है ना, क्रोमोसोम्स जो होते हैं कितने होते हैं, है ना, इसके बारे में बात करेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे बोर्ड पे जो लिखा हुआ दिख रहा होगा इसके बारे में बात में बात करेंगे। उससे पहले गैमीट के बारे में कुछ बताते हैं आपको। देखिए सुनो, अगर हम बात करते हैं ना बच्चा युग्मक की, अगर हम बात करते हैं, इसको छोड़ दो अभी, अगर हम बात करते हैं किसकी, युग्मक की, है ना, युग्मक की, तो सुनो बात, यहाँ से सवाल बनेगा। दुनिया में कोई भी युग्मक हो, दुनिया में, इस दुनिया में जितने भी युग्मक होंगे, है ना, वो सारे के सारे हेप्लॉइड होंगे। कैसे होंगे? हेप्लॉइड मतलब क्या होता है, अगुणितक, उसको हिंदी में बोलते हैं अगुणितक, मतलब कि युग्मक कैसा रहेगा, अगुणितक रहेगा। कैसा रहेगा, अगुणितक। इसको दिमाग में अच्छे से बिठा लो कि कैसा रहेगा ये, तो हेप्लॉइड रहेगा। गुणित युग्मक जब भी रहेगा कैसा रहेगा? हेप्लॉइड ही रहेगा, अगुणितक ही रहेगा, है ना। अच्छा, जब युग्मक होता है क्या? अगुणितक। तो ये सवाल है कि कैसे होता है अगुणितक। अच्छा, जिसको पता नहीं है कि द्विगुणितक और अगुणितक क्या होता है तो उसके लिए थोड़ा बता देते हैं हम कि देखो बच्चा, जो जीव को आप पढ़े हैं ना कि इसमें क्रोमोसोम्स के डबल होते हैं, जैसे पढ़े होंगे कि मानव में तेईस जोड़ी Gunshutra होता है, मतलब कि पूरा कितना होता है? छियालीस गो, लेकिन आप पढ़ते होंगे कि मानव में तेईस जोड़ा Gunshutra होता है, है ना, तेईस पेयर्स Gunshutra होते हैं। तो जिसमें पढ़ते हैं आपकी तेईस पेयर्स होता है, Gunshutra जो है ना जोड़े में होता है। तो जिस जीव में Gunshutra जोड़े में होता है वैसे जीव को बोलते हैं द्विगुणितक जीव। वैसे जीव को क्या बोलेंगे? द्विगुणितक जीव, है ना। मतलब कि आप जितने भी बड़े बड़े पौधे देखते होंगे, पेड़ देखते होंगे, या जितने भी डेवलप्ड एनिमल देखते होंगे, जैसे गाय हो गया, मानव हो गया, कुत्ता हो गया, घोड़ा हो गया, शेर हो गया, मतलब कि डेवलप्ड organism देखते होंगे, वो सारे के सारे लगभग लगभग द्विगुणितक जीव होते हैं, है ना, द्विगुणितक जीव होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक बात पहले कर लेते हैं कि कौन होता है द्विगुणितक और कौन होता है अगुणितक, है ना। एक बात करते हैं पहले किसकी? अगुणितक की। किसकी बात करेंगे? अगुणितक के, है ना, अगुणितक। और एक बात करेंगे किसका? द्विगुणितक का। द्विगुणितक इलेवेंथ क्लास में इसको अच्छे से पढ़ाना पढ़ाते हैं, है ना। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा चर्चा आ गया तो बता देते हैं, लेकिन यहाँ सवाल बनता है, ट्वेल्थ में भी सवाल बनता है, नीट वगैरह में सवाल बनता है, तो थोड़ा सुनिएगा ध्यान से, ठीक है। देखो अभी हम क्या बोले हैं कि वैसे जीव जिसमें गुणसूत्रों की संख्या जोड़े में होती है वैसे जीव को क्या बोलेंगे? द्विगुणितक जीव बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे? <clears throat> द्विगुणितक बोलेंगे, है ना। और वैसे जीव जिसमें द्वि Gunshutra जो है सिर्फ एकल होता है, उसमें जोड़ा में नहीं होता है, वैसे जीव को बोलेंगे अगुणितक जीव बोलेंगे। वैसे जीव को क्या बोलेंगे? अगुणितक जीव, है ना। जैसे क्या होता है सर, जैसे कौन सा जीव आता है सर, तो इसमें से हम एग्जाम्पल बता देते हैं। एग्जाम्पल यहाँ से बहुत बढ़िया पूछता है सवाल, याद रखना कि कौन से जीव अगुणितक होता है और कौन से जीव द्विगुणितक होता है, है ना। <clears throat> अच्छा, इसको अगुणितक को क्या बोलते हैं? हेप्लॉइड, और इसको बोलते हैं डिप्लॉइड। द्विगुणितक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डिप्लॉइड बोलते हैं, डिप्लॉइड बोलते हैं इसको, और द्विगुणितक को, ठीक है। देखो अगुणितक में जो जीव आता है ना बच्चा, वो मुख्य रूप से शैवाल आता है। शैवाल, शैवाल क्या है? हमेशा और हमेशा कैसा रहेगा? अगुणितक रहेगा, अगुणितक रहेगा, ठीक है। और कवक, ये क्या हो गया? कवक, ये क्या है? अगुणितक है, है ना। और एक और रखना, ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा में जितने भी जीव पौधे आते हैं सारे के सारे क्या है, अगुणितक है। तो ये सब जल्दी आपको दिखता नहीं होगा, है ना। तो इसीलिए हम ये भी बोल रहे थे कि जितने भी आप विकसित जीव देखते हैं, जितने भी डेवलप्ड ऑर्गेनिज्म देखते हैं, ये सारे क्या होते हैं, द्विगुणितक होते हैं। और ये सब छोड़ के बाकी जितना भी आपको जीव दिखाई देता होगा, सब जो देखते होंगे, सारे के सारे द्विगुणितक होते हैं, है ना। तो आपको याद क्या रखना है, याद रखना है सिर्फ अगुणितक को, बाकी तो द्विगुणितक है ही है जितना भी रहेगा, है ना। तो यहाँ से हो जाएगा। चलिए ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं तो ये समय क्या हो जाएगा, जैसे आ जाएगा यहाँ पौधा में तो क्या हो जाएगा, टेरिडोफाइट, है ना, क्या हो जाएगा, टेरिडोफाइट हो जाएगा। बात करते हैं प्लास प्लांट की ही तो, तो क्या हो जाएगा, जिम्नोस्पर्म हो जाएगा, एंजियोस्पर्म हो जाएगा, एंजियोस्पर्म हो जाएगा। तो ये सारे क्या है, पौधे की बात करते हैं तो ये सारे क्या है, द्विगुणितक जीव है। अच्छा, हम लोग एनिमल में, है ना, जितने भी डेवलप्ड जीव देखते हैं ना, सारे के सारे क्या है, द्विगुणितक है, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये बात, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये हो गया, आपको समझ में आ गया होगा कि द्विगुणितक जीव कौन है और अगुणितक जीव कौन है, ठीक है। अब देखो अगुणितक जीव अगर करता है लैंगिक जनन, सुनना, अगुणितक जीव करता है अगर लैंगिक जनन, ठीक है, तो लैंगिक जनन में क्या बता चुके हैं प्रोसेस के लैंगिक लैंगिक जनन जो भी जीव करेगा ना तो उसमें युग्मक बनेगा ही बनेगा, है ना। मतलब कि इसमें बनाना पड़ेगा क्या, युग्मक बनाना पड़ेगा। तो ये सारे जीव जो दिख रहा है वहाँ पे, यहाँ पे शैवाल हो गया, कवक हो गया, ब्रायोफाइट्स में जितने प्लांट होते हैं वो सब आता है। इसको अगर करना है लैंगिक जनन से जनन करना है तो इसके में क्या बनाना पड़ेगा, इसमें बनाना पड़ेगा युग्मक। क्या बनाना पड़ेगा, युग्मक बनाना पड़ेगा। और युग्मक बनने के लिए अगुणितक जीव में समसूत्री विभाजन होता है। ये बात को आपको अच्छे से याद रखना है कि जितने भी अगुणितक जीव हैं, जितने भी अगुणितक जीव यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, है ना, इसमें अगर बनाना है क्या, युग्मक, क्या बनाना है, युग्मक, तो इसको कौन सा विभाजन करना पड़ेगा, इसको विभाजन करना पड़ेगा कौन सा, समसूत्री करना पड़ेगा, समसूत्री विभाजन करना पड़ेगा। क्यों, इसलिए कि अगुणितक जीव में हमेशा और हमेशा समसूत्री विभाजन ही होता है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर आते हैं हम द्विगुणितक में, है ना, द्विगुणितक को टू एन से इंडिकेट करते हैं, टू एन से, है ना, और अगुणितक को इंडिकेट करते हैं एन से। तो जहाँ पे लिखा रहेगा एन समझना कि अगुणितक जीव को इंडिकेट कर रहा है, और जहाँ पे लिखा रहेगा टू एन समझना कि दो द्विगुणितक को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। अब देखो द्विगुणितक जीव जो होता है ना, इसमें जो होता है क्या, अगर इसको करना है लैंगिक जनन तो इसमें भी बनाना पड़ेगा क्या, बनाना पड़ेगा गैमीट, बनाना पड़ेगा क्या, युग्मक बनाना पड़ेगा। और जब भी द्विगुणितक जीव जो है, यहाँ पे लोग देखो, जब भी द्विगुणितक जीव बनाएगा, युग्मक बनाएगा, तो उसमें युग्मक बनने के लिए अर्धसूत्री विभाजन करना पड़ता है उसको, है ना। और आपको पता होगा कि टू एन मतलब कि द्विगुणितक जीव में जब भी अर्धसूत्री विभाजन होता है, द्विगुणितक कोशिका में जब भी अर्धसूत्री विभाजन होता है तो उसमें क्या बनता है, कोशिका चार गो बनता है। कोशिका क्या बनता है, दो एन कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होगा ना तो कोशिकाएं चार गो बनेंगी, है ना, और गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी। Gunshutra की संख्या कितना हो जाएगा, आधा हो जाएगा। मतलब कि मानव का एक कोशिका है, मानव का एक कोशिका है जिसमें Gunshutra है छियालीस गो। मानव का एक कोशिका है जिसमें Gunshutra कितना है, छियालीस गो। तो मानव का कोशिका अगर करेगा समसूत्र अर्धसूत्री करेगा, यहाँ पे क्या करेगा, अर्धसूत्री, तो इस एक कोशिका से बनेगा चार कोशिका। कोशिका क्या बनेगा, चार गो बनेगा, लेकिन इसमें Gunshutra जो ना रहेगा ना, वो रहेगा आधा, जिससे बना है उससे आधा। मतलब कि तेईस Gunshutra पर विभाजन किया है ना, तो इसमें बनेगा चार गो कोशिका, लेकिन इसमें Gunshutra कितना रहेगा, आधा, मतलब तेईस तेईस Gunshutra सभी में रहेगा। ठीक है, तो द्विगुणितक जीव के कोशिका में जब विभाजन होता है ना, तो समसूत्री होगा तो समान Gunshutra ही रहेगा, मतलब छियालीस का छियालीस ही रहेगा। लेकिन जैसे ही अर्धसूत्री विभाजन होगा तो उसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाएगी। ठीक है, बात समझ में आ गया। अब देखो यार बात करते हैं, अगुणितक जीव में क्या किया था, समसूत्री विभाजन किया था, तो इसका जो युग्मक बनेगा कैसे बनेगा, ये तो जीव ही अगुणितक है, तो इसका युग्मक भी कैसा रहेगा, अगुणितक ही रहेगा। मतलब कि अगुणितक जीव का युग्मक कैसे बना, समसूत्री विभाजन के द्वारा, और इसका युग्मक कैसा बना, अगुणितक ही बना। ठीक है, जबकि द्विगुणितक जीव जो है, जो द्विगुणितक जीव जो है उसमें Gunshutra कैसे बनता है, तो उसमें Gunshutra बनता है अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा, है ना, और उसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, आधी, इसलिए उसका नाम है अर्धसूत्री। ठीक है, जैसे मानव के कोशिका है जिसमें Gunshutra है छियालीस को, तो इसमें अगर अर्धसूत्री विभाजन होगा ना तो इसमें Gunshutra की संख्या तेईस ही रह जाएगा, आधा हो जाएगा। लेकिन यही छियालीस कोशिका में अगर समसूत्री विभाजन होगा ना तो इसमें कोशिका दुइये को बनेगा, लेकिन Gunshutra की संख्या सेम रह जाएगा, समान रह जाएगा, इसलिए उसका नाम है समसूत्री, है ना। छियालीस Gunshutra इसमें भी है और छियालीस को इसमें भी रह जाएगा, तो समसूत्री होगा तो छियालीस ही बनेगा। लेकिन द्विगुणितक जीव में जब भी इसको युग्मक बनाना होता है ना, जिस कोशिका से विभाजन करके बनता है युग्मक, उसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रहती है। ठीक है, तो अब देखो अगर कोई द्विगुणितक जीव है, जैसे ये सारे क्या है आपको द्विगुणितक जीव है, तो इसमें बनना है Gunshutra, इसमें इस सॉरी बनना है इसमें क्या युग्मक बनना है, इसमें बनना है क्या युग्मक। तो युग्मक बनने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको अर्धसूत्री विभाजन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा इसको, अर्धसूत्री विभाजन करना पड़ेगा। और आपको पता है कि अर्धसूत्री विभाजन में जब द्विगुणितक जीव करता है अर्धसूत्री विभाजन तो उसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है। मतलब कि यहाँ पे Gunshutra में क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे था टू एन, द्विगुणितक को किससे इंडिकेट किए थे, टू एन से, है ना। तो इसका जो गैमेट बनेगा, इसका जो युग्मक बनेगा उसमें क्या हो जाएगा, आधा रह जाएगा, मतलब कि इसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाएगी, ठीक है। इसमें Gunshutra कितना जाएगा, आधा का मतलब सिर्फ आधा रह जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये बातें आपको ठीक से याद करनी है, ठीक से। और उसके बाद यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि द्विगुणितक क्या हो गया, अगुणितक हो गया, मतलब कि यहाँ से हमेशा देखना है कि ये युग्मक जो रहेगा, युग्मक है ना, युग्मक क्या रहेगा हमेशा और हमेशा क्या रहेगा, ये अगुणितक रहेगा, हमेशा और हमेशा क्या रहेगा, अगुणितक ही रहेगा, ये द्विगुणितक नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ से ये बात याद रखना है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगुणितक जो है, अगुणितक या द्विगुणितक, मतलब कि जीव कोई भी हो सकते हैं, अगुणितक भी हो सकता है, द्विगुणितक भी हो सकता है। ध्यान से सुनो, अभी बात बोलते हैं दो लाइन सुनो। जीव अगुणितक या द्विगुणितक कोई भी हो सकता है, है ना। अभी कौन अगुणितक है और कौन द्विगुणितक है ये हम कर चुके हैं, है ना। लेकिन युग्मक हमेशा और हमेशा कैसे होगा, अगुणितक ही होगा, हमेशा और हमेशा हेप्लॉइड ही होगा, याद रखना इस बात को अच्छे से, है ना। युग्मक जब भी होगा हेप्लॉइड ही होगा, अगुणितक ही होगा, है ना। या तो वो जीव कोई भी रहे, अगुणितक रहे चाहे द्विगुणितक रहे। यहाँ पे याद रखना, फिर से बोल देते हैं कि अगुणितक जीव से युग्मक समसूत्री विभाजन के द्वारा बनता है, जबकि द्विगुणितक जीव से युग्मक अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा बनता है, ठीक है। इतना बात आपको यहाँ से याद रखना है, ठीक है। चलिए, और अब बात करते हैं गुणसूत्रों की संख्या, है ना, कि कौन से जीव में कितना Gunshutra होता है, ठीक है। आपको Gunshutra हमेशा और हमेशा रखना है मुँह जवानी, है ना, अच्छे से, ताकि आपको कहीं भी कोई भी एग्जाम में दिक्कत नहीं हो, है ना। किसी का भी Gunshutra पूछ दे, है ना, तो दिक्कत नहीं होना चाहिए। अच्छा, किसी का क्या पूछता है एग्जाम में, देखो ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा दुनिया में जितना भी जीव है सबका Gunshutra हमको याद करना पड़ेगा क्या, नहीं, वैसा नहीं करना है। आपको Gunshutra सिर्फ उसी का याद करना है जो NCERT बुक में दिया हुआ है। जो NCERT बुक में दिया हुआ है वही आपको आपसे पूछेगा, उसी जीव का Gunshutra, ठीक है। तो सिर्फ उसी का रखना है। और कहाँ से मिलेगा, तो सारे का सारे हम लिख चुके हैं बोर्ड पे, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके कॉपी में नोट कर सकते हैं या तो हम पीडीएफ में दे देंगे, ठीक है। सेम टू सेम सेम जैसे ये लिखा हुआ है वैसे ही, ठीक है। अब देखो कहाँ कहाँ क्या क्या बोलते हैं, देखो सुनो, यहाँ पे हम लिखे हैं क्या, यहाँ पे लिखे हैं जीव और इधर लिखे हैं Gunshutra, मतलब कि इधर जो है जीव का नाम है और इधर क्या है, उसमें कितना Gunshutra होता है वो नाम है, ठीक है। अब देखो मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितना होता है, तो पढ़ा पता होगा आपको कितना, छियालीस, फोर्टी सिक्स। मानव में कितना है, फोर्टी सिक्स। उसी तरह से घरेलू मक्खी में कितना है, बारह, है ना। देखो अगर मानव में Gunshutra पूछे तो छियालीस, लेकिन अगर पूछ दे कि मानव के युग्मक में कितना Gunshutra होता है, तो युग्मक में Gunshutra कितना होता है, आधा होता है, जितना मानव में होगा ना उससे आधा होगा, याद रखना। तो मानव में Gunshutra, मानव के युग्मक के Gunshutra कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा कितना, तेईस हो जाएगा। मानव के युग्मक में बोलेगा ना Gunshutra कितना, तो बोलना है क्या, तेईस को, तेईस को, ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। ध्यान से सुनो, फिर से बोल देते हैं, मानव में गुणसूत्रों की संख्या तो छियालीस बोलना है या तेईस जोड़ी बोलना है, ठीक है। उसी तरह से पूछ देगा कि मानव युग्मक में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है, तो सिर्फ तेईस बोलना है, तेईस जोड़ी नहीं बोलना है, सिर्फ तेईस बोलना है, ठीक है। उसी तरह से पूछ देगा घरेलू मक्खी में कितना Gunshutra होता है, तो बोलना है बारह। लेकिन अगर पूछ देगा कि घरेलू मक्खी के युग्मक में गुणसूत्रों की संख्या कितना होता है, तो आधा कर देना है, कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। इसमें घरेलू मक्खी के युग्मक में कितना हो जाएगा, छः। उसी तरह से देखो यहाँ पे लिखा है चूहा, चूहा में गुणसूत्रों की संख्या कितना है, बयालीस। लेकिन यही पूछ दिया आपसे कि चूहा के युग्मक में कितना Gunshutra, तो कितना हो जाएगा, इक्कीस दूना बयालीस, इक्कीस हो जाएगा। उसी तरह से कुत्ता में कितना है, अठहत्तर, बिल्ली में अड़तीस, फल मक्खी में आठ, मतलब कि फल मक्खी में आठ है, लेकिन फल मक्खी के युग्मक में कितना होगा, तो चार होगा। मतलब जब भी युग्मक पूछे ना तो उसका आधा कर देना है, लेकिन आधा करना है आपको किसका, जीव का। आधा करो जीव में गुणसूत्रों की संख्या, अगर पूछेगा उसका युग, युग्मक में तो उसका आधा करके हम बता देंगे, ठीक है। इस तरह से फल मक्खी में कितना हो गया आठ, आलू में अड़तालीस, प्याज में सोलह और धान में कितना हो गया आपका चौबीस। ठीक उसी तरह से गेहूं, गेहूं में कितना Gunshutra है सात। देखो अगर आपको गेहूं रहेगा ना तो गेहूं में सात और चौदह दोनों होता है, मतलब कि गेहूं में जो Gunshutra होता है ना वो सात के गुणक में होता है। कैसे होता है, सात के गुणक में, तो या तो सात देगा आपको या तो चौदह देगा, तो दोनों याद रखना है आपको, ठीक है, गेहूं में। और दूसरा है मक्का, मक्का में गुणसूत्रों की संख्या कितना बीस। उसी तरह से सेब में गुणसूत्रों की संख्या कितना तो चौंतीस, तितली में तीन सौ अस्सी, और एक और है ऑफियोग्लोसम, इसमें बारह सौ अस्सी Gunshutra होता है, है ना, ऑफियोग्लोसम में बारह सौ अस्सी Gunshutra होता है। तो इतना आपका दिया हुआ है NCERT में Gunshutra, ठीक है, ये सबको आपको अच्छे से याद रखना है। ये था आपका क्या, Gunshutra गैमीट इसको बोलते हैं, ठीक है, मतलब कि गैमीट में कितना Gunshutra रहेगा ये, और या तो जीवों में कितना Gunshutra रहेगा ये, ठीक है, ये था आपका Gunshutra, ठीक है। तो चलिए अब देखो हम लोग देखेंगे क्या, निषेचन, निषेचन है ना। इससे पहले हम बात कर चुके हैं किसकी, लैंगिक जनन में घटनाएं की। लैंगिक जनन की घटनाएं जो होती है events of sexual fertilization, event sorry events in sexual fertilization की, है ना, उसमें क्या क्या से घटनाएं होती है, तो उसमें हम बोले थे क्या, तीन घटनाएं होती है, प्री फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन और पोस्ट फर्टिलाइजेशन, मतलब कि निषेचन पूर्व घटनाएं, निषेचन और निषेचन पश्च घटनाएं। तो प्री, प्री फर्टिलाइजेशन कर चुके हैं और ये है आपका फर्टिलाइजेशन मतलब निषेचन, ठीक है। देखो निषेचन का जब भी कोई आपसे डेफिनेशन पूछे तो क्या बोलना है, दो विपरीत गैमीट का, दो विपरीत युग्मक का मिलना या दो विपरीत युग्मक का युग्मन होना।
निषेचन कहलाता है। क्या बोले हैं? दो विपरीत युग्मक का युग्मन होना, युग्मन बोलते हैं जुड़ने को, मिलने को, है ना। दो विपरीत युग्मक का युग्मन होना निषेचन कहलाता है। ये आपको लिखना है क्या? परिभाषा इसका, निषेचन का, है ना। और निषेचन को ही अच्छा बढ़िया बढ़िया भाषा में उसको बोलते हैं युग्मक संलयन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? युग्मक निषेचन को ही क्या बोलते हैं? या, या इसको क्या बोलते हैं? युग्मक संलयन बोलते हैं। युग्मक निषेचन मतलब निषेचन को ही बोलते हैं क्या? युग्मक संलयन। इसको बोलते हैं क्या? सिनगैमी बोलते हैं इंग्लिश में, है ना, इसको बोलते हैं, ठीक है। युग्मक संलयन निषेचन को ही बोलते हैं क्या? युग्मक संलयन सिनगैमी, है ना। अब देखो, जैसे मान लो कि यहाँ पे दो युग्मक है ना, एक मेल गैमीट है, एक मेल गैमीट है, है ना, और एक फीमेल गैमीट है। दो युग्मक है, एक मेल गैमीट एक फीमेल गैमीट, ये दोनों मिल गया। तो मिलने की जो प्रक्रिया है वो क्या बन गया? मिलने की जो प्रक्रिया है उसको बोल दिया क्या? निषेचन, फर्टिलाइजेशन या सिनगैमी, है ना। तो जब मिला मिलेगा ना तो इसमें युग्मक संलय जो मेल गैमीट रहेगा उसमें गुणसूत्रों की संख्या कितना रहेगा? तेईस। अभी हम बोल चुके हैं कि गैमीट में गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है जितना जीव में रहता है, है ना। तो मानव क्या अगर ले रहे हैं हम, तो मानव में कितना Gunshutra? छियालीस गो, तो उसका गैमीट में कितना? तेईस गो, तो तेईस गो मेल में रहेगा और तेईस गो फीमेल में रहेगा, है ना। तो ये दोनों मिलेगा, और जब मिलेगा ना तो इसमें बन जाएगा क्या? तेईस दूना छियालीस Gunshutra बन जाएगा। तो इसलिए जब मानव का बच्चा बनेगा ना तो उसमें गुणसूत्रों की संख्या फिर से छियालीस ही होगी, है ना। मतलब मानव का बच्चा भी बनेगा वो दो गुणतक ही होगा, और जो बनेगा ये था क्या? युग्मक, ये था क्या? गैमीट, है ना। ये भी क्या है? गैमीट है, ये मेल गैमीट है, ये फीमेल गैमीट है, है ना। ये जो मिलेगा तो जो बनेगा उसको क्या बोलेंगे? जायगॉट बोलेंगे, जायगॉट। इसको क्या बोलेंगे? युग्मनज बोलेंगे, युग्मनज, ठीक है। यही बनता है आपका युग्मनज। तो निषेचन का रिजल्ट है, निषेचन के परिणाम को क्या बनता है? युग्मनज बनता है। देखना अगर पूछ दे आपसे कहीं सवाल कि निषेचन का रिजल्ट क्या है, है ना, what is the result of the fertilization, तो बोलना है क्या? जायगॉट है उसका रिजल्ट, ठीक है। अब इसी युग्मनज से, यही युग्मनज क्या होगा? डेवलपमेंट होगा इसका। क्या होगा इसका? डेवलपमेंट होगा। और डेवलपमेंट होके क्या बनाएगा? एम्ब्रियो बनाएगा, भ्रूण बनाएगा। क्या बनाएगा? एम्ब्रायो बनाएगा, भ्रूण बनाएगा, ठीक है। ये बन गया भ्रूण, और यही भ्रूण आगे होके डेवलपमेंट करके बनाएगा क्या? संतति, बच्चा बनाएगा, ठीक है। तो इस तरह से बन गया आपका संतति, और बाद में जन्म होता है। तो ये था आपका क्या? पूरा निषेचन, ठीक है। अब निषेचन तो ये आप समझ गए कि निषेचन क्या है, ये निषेचन का डेफिनेशन समझ गए होंगे, ठीक है। अब करेंगे हम, देखो बच्चा, निषेचन जो है ना बाबू, वो दो टाइप से होता है, है ना। निषेचन दो जो होता है वो दो टाइप से होता है। कैसे कैसे होता है दो, दो टाइप से, तो हम बताते हैं, देखिए सुनिए और आप मजा लीजिए। देखो निषेचन जो होता है ना, किसी किसी जीव में शरीर से बाहर होता है और किसी किसी जीव में शरीर से अंदर होता है, शरीर के अंदर होगा, है ना। जैसे अगर हम बात करें अंदर किस में होता है, तो मानव में होता है अंदर में, गाय में होता है अंदर में, कुत्ता में होता है अंदर में, जितना भी स्तनधारी है ना उसमें किसमें होता है, अंदर में होता है, मतलब शरीर के अंदर में होता है। क्या बोल रहे हैं सर, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, रुक जाओ समझाते हैं एक सेकेंड। थोड़ा सा मेरा मार्कर खराब आ गया है, ये मिटता जल्दी नहीं है, एक सेकेंड के लिए रुक जाओ। हाँ अब ठीक है। देखो अब जैसे हम बोलते हैं ना, बात करते हैं किसकी, बात कर लेते हैं हम किसकी, इसकी, कि एक मेल है और एक फीमेल है, है ना। ये दोनों मिला, निषेचन किया, मतलब कि सेक्स किया, जो भी किया अपना काम प्रोसेस, और उसका उसका गैमेट मिला, तो मिलने की प्रक्रिया को बोले हैं निषेचन। निषेचन से बना क्या, युग्मनज, वही युग्मनज क्या करेगा, डेवलपमेंट करेगा, बनाएगा भ्रूण, ठीक है। अब देखो, अब जो है ना <clears throat> क्या होता है, जैसे मान लो कि एक मेल है, है ना, एक यहाँ पे क्या है, मेल है, ठीक है। हाँ, इसका क्या है, इसका मेल है, ठीक है, ये इसका हो गया क्या, मेल, ये मेल है, है ना, ठीक है। और यहाँ पे बनाते हैं इसका एगो दोस्त, है ना, ये कौन है, ये फीमेल है, ठीक है। ये हो गया कौन, फीमेल है ये, है ना, ये फीमेल है, है ना। चलिए ये बात करते हैं अब, ठीक है। तो फीमेल का जो यहाँ पे जननांग होता है, यहाँ पे जननांग होता है, इसमें यहाँ पे वुम्ब होता है, यहाँ पे क्या होता है, गर्भाशय होता है, है ना। तो यहाँ से स्पर्म जाके यहाँ पे बच्चा रहता है। स्पर्म जो जो निषेचन होता है ना, शरीर के अंदर होता है। जैसे फीमेल के बॉडी है ये, है ना, तो फीमेल यहाँ से मेल सेक्स के यहाँ पे गया स्पर्म, तो बॉडी के अंदर ही निषेचन होता है, ना कि बॉडी के बाहर होता है। तो ऐसा प्रक्रिया जिसमें निषेचन बॉडी के अंदर हो, निषेचन शरीर के अंदर हो, तो उसको बोलते हैं क्या, आंतरिक निषेचन। उसको क्या बोलते हैं, आंतरिक निषेचन। मतलब कि निषेचन कहाँ होना चाहिए, शरीर के अंदर, है ना। और एक होता है बाह्य निषेचन, एक कौन होता है, बाह्य निषेचन, है ना। इसका मतलब ये होता है कि निषेचन जो होगा ना, वो शरीर से बाहर में होगा। जैसे क्या कर, कौन करता है सर, तो जैसे जैसे मान लो देखो ये क्या है, एक मेढक है, है ना, एक मेढक है, है ना, इसी तरह से यहाँ पे होगा कौन, एक मेढक, ठीक है। और इसी के ऊपर एक और मेढक चढ़ा हुआ है ऐसे, ठीक है, यहाँ पे ये, ठीक है, ये है मेढक, दो मेढक है। इस तरह से आप कभी देखे होंगे तालाब वगैरह में एक दूसरे से करते मेटिंग करते हुए, इसको बोलते हैं मेटिंग, है ना। अब ये दोनों क्या करेगा ना, अब, अब सेक्स तो करेगा करेगा, मेटिंग तो करेगा करेगा, सेक्स को ही बोलते हैं मेटिंग, है ना। और यहाँ से दोनों जो है एक ही समय में क्या करेगा, सेम टाइम में, सेम टाइम में स्पर्म यहाँ से निकाल दिया, ये स्पर्म निकाल दिया, ये ओवम निकाल दिया, है ना। सॉरी, ये फीमेल है तो ये क्या करा, इसके ऊपर है मेल, ये मेल है तो ये निकाल दिया अपना क्या, ये निकाल दिया अपना स्पर्म, और यही छोड़ दिया, इसी पे छोड़ दिया ये अपना ओवम, बस दोनों सेम टाइम में, है ना। तो पानी में, पानी में कहाँ पे, शरीर में नहीं गए, पानी में है ये, जल में है, मेढक जनरली जल में रहता है ना, जल में, है ना। तो यहाँ पे छोड़ दिया ये अपना स्पर्म और ओवम, और यहीं पे स्पर्म और ओवम मिलेगा और यहीं पे इसका निषेचन होगा। तो कहाँ पे निषेचन होगा, शरीर से बाहर हुआ, कहाँ पे निषेचन हुआ, शरीर से बाहर हुआ ना, शरीर के अंदर तो नहीं हुआ, शरीर से बाहर निकाल दिया दोनों। जबकि मानव में क्या करता है, शरीर के अंदर डालते हैं फिर स्पर्म को, है ना, और अंदर ही ओवम होता है, वहाँ पर बनता है, ठीक है। तो ऐसा निषेचन जो शरीर के अंदर होता है उसको बोलते हैं आंतरिक निषेचन, है ना, और शरीर के बाहर देखो हो रहा है उसको बोलते हैं क्या, बाह्य निषेचन, ठीक है। तो इस तरह से निषेचन दो प्रकार के होते हैं, एक होता है कौन, बाह्य निषेचन, और एक होता है आंतरिक निषेचन, ठीक है। बाह्य निषेचन कहाँ पे होगा, बाह्य निषेचन कहाँ पे होगा, ये शरीर के बाहर होगा। कहाँ पे होगा, शरीर से बाहर होगा। जबकि आंतरिक निषेचन कहाँ पे होगा, तो शरीर के अंदर होगा। कहाँ पे होगा, शरीर के अंदर होगा इसका निषेचन, आंतरिक निषेचन, ठीक है। तो इस तरह से होता है निषेचन, ठीक है। और अब हम करेंगे किसके बारे में, बाह्य निषेचन के बारे में। बाह्य निषेचन के बारे में क्या क्या बात करना है इसके बारे में, बाह्य निषेचन के बारे में। देखो बाह्य निषेचन पहला बात रखना है आपको क्या, यही बाह्य निषेचन जो होता है कहाँ पे होता है, शरीर के बाहर होता है। कहाँ पे होगा, शरीर के बाहर होता है, है ना। और इसमें जनरली जो जीव होता है ना, वो कौन जीव करता है बाह्य निषेचन, तो ये करता है जलीय जीव। अभी तुम लोग बोलेगा कि सर मेढक तो जल और स्थल दोनों पर रहता है, ये तो उभयचर है। नहीं, उभयचर है, लेकिन जब भी मेढक को जनन करना होगा ना, जब भी मेढक को जनन करना होगा तो वह जल में ही जाएगा, मतलब कि सूखा हुआ स्थल पे वो जनन नहीं कर सकता है। इसलिए कि सूखल क्षेत्र में ये उसका जो एक देगा ना, यहाँ पे अंडा जो रिलीज करेगा स्पर्म ओवम, वो नहीं रह पाएगा, वो मर जाएगा। तो उसको जब भी जनन करना होगा तो पानी में ही जनन करेगा, ठीक है। तो बाह्य निषेचन कौन करता है, जनरली जलीय जीव ही करता है। ये सब मछली हो गया, मेढक हो गया, है ना, ये सब आपको रखना है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या रखना है आपको, यही है ना। एग्जाम्पल है कौन, जलीय, सॉरी बाह्य निषेचन कौन करता है, तो मेढक करता है, मेढक। और एक और जो आपका NCERT में लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है कौन, बॉनी फिश, बोनी फिश, है ना, ये दोनों करता है क्या, जली बाह्य निषेचन करता है, मतलब कि शरीर के बाहर मिलता है इसमें स्पर्म और ओवम, ठीक है। तो यहाँ से ये यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। अब देखो ये तो हो गया बाह्य निषेचन, है ना, जो कि थोड़ा सा आसान है। अब इसमें कुछ लाभ और कुछ हानि भी होता है, है ना। एग्जाम्पल हमारे साथ रखना है, है ना। पहले कर लेते हैं इसका हानि। हानि क्या है, तो हानि ये है कि देखो अगर ये बाहर में करता है, अपना बच्चा छोड़ता है, बाहर में दे देता है, तो बाहर में छोड़ दिया, अपना चल गया घूमने के लिए विदेश और जाकर तैर रहा है दूसरे तालाब में आराम से, मेल फीमेल दोनों जो दे दिया कहीं पे अंडा दे दिया। तो इसमें क्या होगा, इसके बच्चा को कोई कोई देखने वाला है नहीं, तो कोई दूसरा एक शिकारी आएगा इसको खा के चल जाएगा, दूसरा बड़ा बड़ा मछली आएगा इसको खा के चल जाएगा, भैंस आएगा तालाब में घुस के रौंद के चल जाएगा, है ना। तो इसमें क्या होता है, इसके बच्चा जो है मरने की संभावना अधिक होती है, इसके बच्चा को मरने की संभावना क्या होता है, अधिक होता है, ठीक है। तो यहाँ से ये बात रखना है, इसका हानि क्या है, हानि क्या है, इसमें संतति की हानि, संतति के उत्पत्ति, संतति को खतरा रहता है, संतति को खतरा रहता है, है ना, किससे, प्रीडेटर से, शिकारी से, है ना, कि कोई भी आके खा जाएगा, मार देगा, शिकारी से क्या रहता है, खतरा रहता है, ठीक है। ये इसका क्या है, ये इसका हानि है। और लाभ क्या है सर, तो लाभ भी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हानि ही है, इसका लाभ भी है। क्या कर रहे हैं ये, बाह्य निषेचन का लाभ कर रहे हैं, है ना। अगर बोर्ड एग्जाम में या कहीं पर पूछ देगा आपसे कि बाह्य निषेचन का हानि क्या है या लाभ क्या है, तो यही लिखना जो लिख रहे हैं, same to as as it is, क्योंकि NCERT में यही है, आपको यही लिखना है, ठीक है। लाभ क्या है सर, देखो यहाँ पे जो बाह्य निषेचन होता है ना, बाह्य निषेचन, तो बाह्य निषेचन में जो ना है बहुत सारा स्पर्म रिलीज करता है और ओवम भी बहुत सारा बनता है। जैसे फीमेल में क्या होता है, अगर बात करते हैं मानव में, तो मानव में फीमेल में ओवम एक ही को बनेगा एक बार में, एक ही बार बनता है, इसलिए बच्चा जनरली एक ही को होता है, है ना। आप बोले जुड़वा हो जाता है, जुड़वा तो कभी मतलब रेयर केस में होता है, कभी कभी होता है, कैसे होता है बताएंगे जनन चैप्टर मानव जनन में, है ना। यहाँ पे नहीं, यहाँ पे ये बनता है फीमेल में एक ही गो ओवम, है ना, लेकिन इसमें जाता है बहुत, लेकिन बने जब एक ही ओवम तो बच्चा, बच्चा क्या बनेगा, एक ही को बनेगा ना। तो इसमें बच्चे जो है मतलब कि आंतरिक निषेचन में बच्चा एक ही को बनता है, मतलब बच्चा कम बनता है, जबकि बाह्य निषेचन में बच्चा क्या होता है, बहुत अधिक बनता है। तो संतति की उत्पत्ति इसमें बहुत अधिक होती है, ठीक है। इसका लाभ है, क्या है इसका लाभ, संतति की उत्पत्ति अधिक होती है, संतति अधिक बनेगा, संतति की उत्पत्ति अधिक होती है, तो ये इसका क्या है, लाभ है, ठीक है। अच्छा, यहाँ से एक बात रखना कि जब भी ये करेगा बाह्य निषेचन, जब भी करेगा ये बाह्य निषेचन ना, तो इसमें क्या होना चाहिए, दोनों स्पर्म और ओवम दोनों एक ही ओर निकलना चाहिए, उसको बोलते हैं समकालिकता।
उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं समकालिकता बोलते हैं उसको, समकालिकता बोलते हैं उसको। समकालिकता मतलब समकालिकता मतलब क्या हो गया? स्पर्म और ओवम दोनों एक ही बार रिलीज होना चाहिए तभी होगा, अदरवाइज पता चला कि मेढक का स्पर्म छोड़ दिया और मेढकी अपना एक ओवम छोड़ा ही नहीं, तो, तो नहीं बन सकता है, है ना। तो इस तरह से एक ही बार जो निकलेगा ना तभी बोलते हैं उसको क्या, निषेचन हो पाएगा। ये हो गया आपका क्या, बाह्य निषेचन। कौन करेगा? तो मेढक का बोनिफिस, इसका एग्जाम्पल आपको याद रखना है अच्छे से, ठीक है। ये हो गया क्या आपका <coughs> बाह्य निषेचन, सॉरी हाँ बाह्य निषेचन, है ना। और अब करते हैं आंतरिक निषेचन। आंतरिक निषेचन में क्या होता है? तो आंतरिक निषेचन में भी यही होता है। आंतरिक निषेचन क्या होगा, इसमें हम लिख चुके हैं कि जब निषेचन शरीर के अंदर हो, निषेचन कहाँ पे होगा? शरीर के अंदर होगा, तो ऐसा निषेचन को क्या बोलेंगे? आंतरिक निषेचन बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, ये करता कौन है? तो ये कौन कौन करता है? एग्जाम्पल लिख देते हैं। कहाँ पे लिखे एग्जाम्पल? यहीं पे लिख देते हैं एग्जाम्पल। ये किसका एग्जाम्पल कर रहे हैं? आंतरिक का, है ना। इसमें कौन करता है? तो सरीसृप, जो रेंग के चलता है, जिसको बोलते हैं रेप्टिलिया, वो कहाँ पे, उसका शरीर निषेचन कहाँ पे होता है? शरीर के अंदर होता है, शरीर के अंदर ही होता है किसका? उसका निषेचन। वो होगा कौन? सरीसृप हो जाएगा, है ना, सरीसृप। और स्तनधारी, जितना भी स्तनधारी है उसमें से हम लोग क्या जाएंगे, है ना। हम लोग भी क्या करते हैं? आंतरिक निषेचन। निषेचन होता है कहाँ पे? अंदर में होता है, है ना। पक्षी, पक्षी में कहाँ पे होता है शरीर निषेचन? शरीर के अंदर ही होता है, ना कि बाहर में होता है, है ना। और <clears throat> पौधे, पौधा में जो फूल होता है ना, तो फूल जो होता है फूल के अंदर में निषेचन होता है, ना कि बाहर में। तो फूल क्या है? उसका जनन अंग है, तो उसी में होता है। तो पौधे में क्या हो जाएगा? आंतरिक निषेचन होगा, ठीक है। यहाँ से ये बात आपको याद रखनी है, में क्या होगा? आंतरिक निषेचन, ठीक है। चलिए, ये इसका क्या है? अच्छा, यहाँ पे क्या है इसका? इसका हानि ये है, हानि इसमें भी होता है। हानि होता है क्या कि कम संतति बनता है, है ना, कम संतति की उत्पत्ति होती है। याद रखना, संतति की उत्पत्ति, कम संतति की उत्पत्ति होती है, ठीक है। संतति की उत्पत्ति क्या होता है? कम होता है। और लाभ इसका क्या है? लाभ इसका ये है कि इसके बच्चे को कोई मारता नहीं है, खतरा नहीं होता है, ये इसका क्या है? लाभ है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। इसमें क्या होता है, मेल जो है अपना इसमें पेनिस से क्या किया, यहाँ पे स्पर्म डाला, यहाँ पे चल जाएगा इसका वजाइना में, वजाइना से चल जाएगा कहाँ पे, यूट्रस में, वहाँ से निषेचन कर जाएगा, ठीक है। तो ये होता है पूरा प्रोसेस क्या आपका आंतरिक निषेचन का, ठीक है। ये होगा क्या आपका आंतरिक निषेचन, ठीक है। चलिए, तो इस तरह से आपका होता है क्या निषेचन का पहला पार्ट, निषेचन का काम खत्म। तो जो पढ़ा रहे थे कि लैंगिक में जो घटनाएं होती है, कौन कौन, प्री फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन और पोस्ट फर्टिलाइजेशन, तो ये था आपका पूरा का पूरा फर्टिलाइजेशन। अब हुआ पूरा का पूरा फर्टिलाइजेशन आपका खत्म, और आज का क्लास करते हैं यहीं पे खत्म, है ना। अगली क्लास करेंगे किसका, तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन के, मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद क्या क्या होता है वो करेंगे अगले चरण में, लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बाय।